75 साल तक सिक्षा नहीं दी गई है दक्षिन पश्चिम में आज भी बड़े बड़े नेता पनियां माटते हैं जब बारिश होते हैं यह आरोब लगाते हैं तो फिर अपने वोट क्यों लगाते हैं कितने करोर रुपे शिवराज सिंग चोहां जी रोज ले रहे हैं बताईए बीजेपी की सरकार में कहीं कोटाले हुए जो एडी की चांच चलेगी 24 जंटे 365 दिन दिखते हैं पीची सरमाजी दिखते हैं गुपता जी कितने दिन दिन दिखे के लिए गरीब के लिए पीची सर्माजी ने संजीवनी बाड़ वाड़ में बनवाई है किशन सूरे बंशी जी नगर निकम अध्यक्षे उन्होंने बूमी पूजन किया उसके दूसरे दिन यह बूमी पूजन करने पहुंच जाते हैं कि ताइंग में अकर पीची सर्माजी ख़़े होंगे तो 20 परसंट अगर जनता उनको पसंद कर ले तो मैं राजनीति करना छोड़ दूंगा पीची सर्माजी बुलकुल विकास नहीं हुआ कुछ काम नहीं हुआ बोट के अलाबा विधायक जी ने कुछ काम नहीं है आठी जिस तरीके का जारोफ लगा रही है य कितने दंगे होते थे पीची शर्मा विकास के काम नहीं करा पाए देखिए विकास के काम तो उनने इतने करें कि यह लोगो गिनाना गरपन चालू करेंगे तो यह लोग तीरे-दीरे निकल जाए यही भाई साब के सामने सब्सक्राइब करता है यह बोल रहे है मामा तो किस का बेटा है मामा कहा जाएंगे छोड़के मामा कहीं नीजा यह जो बहार के होनी जाएंगे छोड़के. सिवराज जी के रहें मैं चला जाओंगा तो आपको मेरी याद आएगी हमको याद आएगा आपका प्रष्टाचार हमको याद आएगा आपने जो खतम कर दिया पूरा मत्यप्रदेश अब सस्ती हो रही है जो वीर होता है जिसमें दम होता है वह ही घोषणा करता है यह दिसंबर तक के हैं बस उसके खता में लोगी काहनी 200 पार मद्द प्रदेश में भाजबा की सरकार बनने जा रही है पंपलेट निकाला आपने देखा हुआ इन्होंने किस तरह बोकरा के भाड़ दिया समस्या है मैं बेन भीभाद से मुख्याले से 31 जनवरी 222 को रिटायर्मेंट हुआ तब से लेकर आज तक मेरी पेंसन नहीं बनी मेरा बच्चा खुचिलाल में पीमार एट मीट है दवाई के लिए पैसा नहीं है आज तक मेरी पेंसन नहीं बनी है बीस महीने हो गए मेरी बच्चे ब्लाइंड है आज तो प्रमाल प्रसन नहीं मिला जो बिकलांग भटता है एक दो महीने मिला इसके बाद में बंद कर दिया गी रोजगार है भी तो सब घूस खो रही है अभी पटवारी स्काइम हुआ है अभी तक उसके पेपर दुवारा हुए नहीं है मतलब रोजगार का कोई फाइदा अभी तक हम लोगो मिल नहीं रहा है इसका योजन आई अभी तक हमको उसका भी लाप नहीं मिला क्योंकि अब इसके वो डेटी नहीं आ रही है जो है इनके बाद सुनना भी जरूरी जो य चुनावी चकल्लस का कारवा भोपाल की दक्षिन पश्चिम सीट पर है यहां से कॉंग्रेस के पी सी शर्मा विधायक हैं और हम जायजा लेने आये हैं कि बीते पास सालों में यहां पर क्या काम हुएं क्या काम नहीं हो पाए हमारे साथ कॉंग्रेस बीजेपी और आम आद सालों में यहां पर सामने जो बोड देख रहे हैं वो बोड लगाने का काम हुआ है और वो काम पिछले साथ साल का है वो बोड जो आप देख रहे हैं वो दूर देख रहे हैं वो सिर्फ यहां पर बोड लगाने का काम हुआ इसके लाब कोई काम नहीं हुआ आप आम आदमी दिखे गए वहां पर एक बोर्ड बहुत अच्छा दिखाएगा वहां लिखा होगा पीसी शर्माजी और कई वाड़ों में तो पार्षदों के बोर्ड लगें बोर्ड लगाने का जैसा बीजेपी वालों ने कहा बिलकुल मैं समर्तन करता हूँ विगत पांच वर्ष से आप जाके देख लिजे सरकारी स्कूलों की दुर्दशा हो चुकी है आप शबरी से लेकर कहीं पर भी जाएंगे आपको लगेगा कि वहां नर्दे भरे पड़े हैं कंसाना जी पारसद हैं मैंने करीबन तीन बार अंदोलन करके वहां सफाई करवाई लेकिन वहां पर विवस्था नहीं है बहुत दुख और बहुत वेदमला वाली बात है कि विधायक भी यहां पर मंत्री भी रहे उसके बाद पुराने भी मंत्री एक और रहे विधायक रह 75 साल तक सिक्षा नहीं दी गई है डक्षिन पश्चिम में आज भी बड़े बड़े नेता पनियां बाटते हैं जब बारिश होती है शर्म की बात है कि आपने किसी को शेड अच्छा नहीं दे पाए पनियां 75 वर्ष में पनियां माटके नेता बन जाता है यहां का सरकार तो जो बोल रहे हैं कि सरकारी इसकुल की आविवस्ताय जो फेली हुई है मेरा मानना है कि जब आज से कुछ साल पहले 15-20 साल पहले देखेंगे हालात इसकुलों की वो इसकुल नहीं टप्रे टाइप के लगते थे और आज जिस तरीके से भारती जंता पार्टी अभी पीसी सर अग्यूआ है उए मने बहुत बड़ा मास लाया यहां पर यह शिर्फ उन्होंने लोगों का इभिकास करवाया और नहीं यह शडख पेले कितनी खुली हुई थी यहां पर माता जी बैठे ती यहां पर तो भापे भी अब पूरा आती प्रमल लगा पीसी सरमाजी ने विव खड़ा कर दिया और पूरा यहां से हमादा पूरा आतिक्रमण और इसकुल के नाम पे तो सिर्फ बदा बद हाली उनके छेत्र में है और बाकी दूसरी जगे जहां हमारे कृष्णागोर जी है वहां के इसकुल की हालत नहीं उनका एक आरोप बार बार वह आरोप लगाते हैं बिना काम करें अपने बोट लगा दे रही है यह मतलब जो जिस तरीके का इनका सड़ी अंदर चल रहा है काम अगर यह बोल है कि हमें काम नहीं करने दिया जाता और काम नहीं कर रहे तो फिर बोट क्यों लगा रहा हो भाई सवाल ले लिजिए सवाल ले जी पटवारी परिक्षा रद्ट हुई है माननी शिवरासिंग चोहां जी ने रद्ट की है इस पर आपका क्या कहना है उस पर यह कहना है कि अगर लोगों ने जब आवाज उठाई और उसको तथ्य उनने रखा नहीं लेकिन हमारे शिवराज लगा कि लोगों ने उस पर कहा है तो उसकी जाट चल रही है तो कांग्रेस के पास ऐसा कोई तथ्य होता तो कांग्रेस कोट जाती ना सिर्फ मुह से बढ़ बढ़ाने से कि मैंने यह हो गया और वो हो गया इसलिए उसमें कोई तथ्य नहीं है क्या आम आदमी पार्टी इस बात से संतुस्त है कि पटवारी परिक्षा हुई रद हुई लेकिन सब कुछ ठीक है कैसे ठीक है साब आप देख रहे हो व्यापम से लेकर इतने घोटाले हो चुके हैं उसके बाद भी मैं आपको बता रहा हूँ कितने करोर रुपे शिवराज सिंद चोहां जी रोज ले रहे हैं आचार सहिता लगने से पहले पांच हजार करोर लेके माट रहे हैं यह वही लोग थे जो कभी कहते थे कि रेवडी बातना बुरी बात है आज रेवडी का भंडाल लगा दिया हैं यह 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 आम आदमी पार्टी यह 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 आम आदमी पार्टी यह आरोप लगा रही है कि कर्ज लेकर रेवडिया बाटी जा रही है इनके सारे के सारे जितने भी नेता है सारे के सारे जेल में हो जेल में है न ये मालिस करवा रहे हैं इनके गिरे मंत्री दिल्ली के अंदर उस पर भी उस पर भी आरोप लगाए जाता है कि दुरूपयोग किया जा रहा है केंद्री ज़े में नहीं जाते हैं बीयपी की सरकार है जोई एडी की जान चलेगी जहां जहां कांग्रेस की गोर्मेंट है और जहां आपकी सरकार चल रही है वहाँ पर ये लोग इतना घोटाला कर रहे हैं, खुद इनके मुख्य मंत्री आठाट लाग के परदे अपने घरों में लगा रहे हैं, तो क्या ये घोटाला नहीं है, शराप का घोटाला नहीं किया इन्होंने, जबरनी इन पर ED लगाई गई है क्या, बिना वजे किसी को कैस किसी को जेल में भेज सकते हैं, जब तक उनके किलाप आपको प्रूफ नहीं मिलेंगे, कोई भी एजेंसी किसी को जेल नहीं भेज सकते हैं, दक्षिण पश्चिम के लिए, पीसी शर्मा पीसी शर्मा जी ने क्या किया है, ऐसे कौन से काम है जो आप गिनाना चाहिए, इस नाली से लेके आध दच्चिन बच्चिन के बिजाए 24 संटे, 365 दिन दिकते हैं, पीसी सर्मा जी दिखते हैं, गुपता जी कितने दिन दिखे, गुपता जी 2 साल में कब दिखे, बताइए गुपता साल जिवनी, आम गरीब के लिए पीसी सर्मा जी ने संजीवनी पिछले एक्टा साल में और एक जगह पे सड़के गरीवों में सीसी रोड और पीसी सर्माजी ने खुद ने उच्टा उच्ट करा है कि लाज के लिए आज के समय में सबसे ज़्यादा जरूई गरीब को इलाज मिलना चाहिए कॉंग्रेस के नेता के नेता कह रहे हैं कि पीसी शर्मा या संजिवनी क्लिनिक नहीं लेकर आई यह बारती जन्ता पार्टी का एजेंडा था अपनी भारती जनता पार्टी लेकर आईए इसको और ये बाद में दूसरे दिन भूमी पूजन करते हैं पहले दिन हमारे बिधायक जी माननी उमर्शंकर गुपता जी जो पूरो बिधायक है यहां से मंतरी हैं उन्होंने भूमी पूजन किया था किशन सूर्व अंशी जी न पीजी शर्मा यहां से 2018 में जीत गए चुना देखिए पीजी सर्मा जी उस टाइन जब जीते जूट फरेव और जो अटकंडे विचेस समुदाय के लोगों को उनने संजक्शन देके यहां की सीट हत्याली पेसे बाटे उनके कई रिको डारू बाटे वोट खरीद खरीद क करके पूरे ब्रस्टा चार करके उनने सरकार बनाई फिर उसके बाद जब शटक्शन के विचेश ब्रस्टा चार ब्रस्टाचार का अरोप और खरियत फ़रोग्त का आरोप तो वह आप पे लगातें उनका बोलना है कि हमारी चुनी हुई सरकार को छीन लिया गया जक्षिन पस्रिम के जनता पीसी सर्माजी से पूरी तरह से परिचित हो चुकी है आज की ताइंग में अगर पीसी सर्माजी ख़़े होंगे तो 20% अगर जनता उनको पसंद कर ले तो मैं राजनीती करना छोड़ दूँगा पीसी सर्माजी तो आज जन आकरो से आत्रा निकाली है कांग्रेस के द्वारा जिसमें भोपाल सेहर के तमाम कारेकरता बलाए गया थे जिसमें सो कारेकरता भी खटे नहीं हो बाएं पीसी शर्मा इनका आरोप है आपके सामने इनों ने आरोप लगाया कि पीसी शर्मा ने तमाम हतकंडे इस्तिमाल करे और चुनाओ जीता इस पें अपका क्या क्या किया है एसा स्रीमान जी बात जो जो निर्त्व निस दो से उनको वह जेल बहे पहज रहा है क्या PC शर्मा क्या दक्षिन पश्चिम में विकास हुआ है बुलकुल विकास नहीं हुआ कुछ काम नहीं हुआ बोट के अलाबा विधायक जी ने कुछ काम नहीं किया जो बिजेपी मुख मंतिरी संजीव नी मुख मंतिरी सरकार बनाती कोई विधायक बनाता है हमारे अग्देड नगनिका अग्देड और सिवराज जी की नेत्र में जब उष्गाटन हुआ और दूसरे दिन PC सर्मा जी का रजी कौन सा नहीं है कौंग्रेस का यह आरोप है कि केंद्र में आपकी सरकार राज में आपकी सरकार नगर निगम में आपकी सरकार तो सहयोगी नहीं मिल पाया बीते पास सालूम कैसा मैं समझी नहीं सहयोग केंद्र सरकार राज शरकार और नगर निगम में भी आपकी सरकार रहिए PC शर्मा का सहयोग नहीं मिल पाया देखिए भारती जंता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो कभी किसी को वो नहीं करती है कि यह कांग्रेस का विधाय के तो हम इसको फंड नहीं देंगे फंड बराबर देते हैं फंड उनको बराबर मिलता है लेकिन उनकी काम करने की मंशा नहीं है वो सिर्फ बोड लगाते हैं बोड लगाते हैं आपके आरोपों पर कॉंग्रेस न वाली पार्टी नहीं है यह लंगा विल्ला की पार्टी है जेशा जेशा एक तरीपार्ट कॉंग्रेस के नेताओं ने बड़ा आरोप लगाया है कि बीजेपी पर कबजा हो गया है दो लोगों का इस पर आपकी क्या सफाई देखिए भारती जनता पार्टी पर कोई कोई कबजा नहीं होता व्यक्ति विशेश नहीं है यहां पार्टी सबसे बड़ी होती है और इनका आरोप बिल्कुल गलत है और इन्होंने गलत शब्द प्रयोग किया है मैं इस सो बोलती हूं कि यह माफी मांगे उनके लिए क्योंकि उन्होंने इस देश को विश्व गुरु बनाने के लिए जो प्रतिक्या ली थी उस और हम लोग चल पड़े माफी की मांग कर रहे हैं सर लड्डा जी हमारे में सारे लोगा बेच्डर मिटिंग करते हैं हमारे तनों की पर्टी नहीं है यह ङुफ लूप लगफ बायशन पन्दर कोंग्रेस के बिदायक पीजी चरमाजी ने काम कराया है पंदरा साल में काम पंदरा साल के पुराने मंत्री इस मार्ट्रिटी के नाम से पूरी जमीने बेज़ती और ब्रष्टाचार चरम पे देऊंगे अगर इनके विदायक ने 15 साल में काम किया होता तो जीतता वहारा क्यों क्योंकि उस व्यक्ति ने काम नहीं कराया था पहली चीज दूसरी चीज भारती जनता पाइटी का सिर्फ एक ही मुद्दा है मंदिर मज्जित हिंदू मुस्लिम इसके लावा भारती लडाने की राजनी बारती जनता पाइटी दारकार के पहले किस्ते दंगे होते थे को यह थी जनता पार्टी जनता पाइटी दंगे नहीं करवाथी है शर्मा से पहले पीसी शर्मा से पहले तीन बार मौका दिया गया बीजेपी को फिर ऐसा क्या हुआ कि पीसी शर्मा चुनाओ जीत में गापता हम पेसा चुनाओ लएधे पर एक आंदोलन लेके आ थे जाति प्रमाइंड लोगे जो महारास्ट्रे लोग यहाँ पर रहते उनके तरह से इनने कायो बना था जातीप्रावान तो मंच बनाया उनके टेबल का कारीकम था वो कानुन मंत्री बने और देल सरकार में उसको पारित ने करा पाए ना उसको कुछ ने काम किया सिफ बोड़ बाने के लिए एस एस्टी के लोगों उनने बढ़ लाया अपने आपे घटा करा आदिगार मंच बनाया एस्टी के नाम से और हम सब को जातीप बनावब बस्तर देंगे यह चीज़ गरेंगे लेकिन तीर सा सरकार रही उनके वाली उनके टेबल का काम रहा है वह मंत्री रहा है उस चीट के लोगों किया काम काम आरोप बार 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 यह आरोप लगता है बार बार यह आरोप लगता है कि पीसी शर्मा विकास के काम नहीं करा पाए देखिए विकास के काम तो उनने इतने करें कि यह लोगों गिनानागर अगर पन चालू करेंगे तो यह लोग यह दीरे-दीरे नि इन लोगों ने इतना ब्रश्टार चार कर दिया था कि साड़े 12,000 फाइले जलवा दी इन लोगोंने सत्पड़ा ववन में इन लोगों काम सिर्फ भरश्टा चार है और इनका जो गोश्णावीर मुक्कमंत्री है सिवरा सिंग चौण वो सिर्फ गोश्णावीर है अभी उसन इतना ब्रस है का कॉंग्रेस का आरोप है कि इतना ज्यादा हुआ कि फाइले जलानी पली सत्थ पुर्डा शुनाओ से देखा आपके बीच मानने यही भाइश साब के घर के सामने सालक बनी है या कांगरस के कार करता है बागी जबागी जबाट दे रहा हूँ जवाब दे रहा हूँ, एसाई की जो विकास का में जो रोड बनी हुई थी, नहीं, बात ये कि जो सेज तुकड़ा बज़ेट का तो, अरे बातों सुन दीजे मिले, जवाब ले लिए, जवाब ले लिए, जवाब ले लिए, जो बज़ेट का तुकड़ा बचा हुआ था, मह पानी परता है, जवाब बनाई गई है, जवाब ले लिए, जवाब ले लाइन, का तो, उनके घर के सामने रोड बना जी जाएगी, बड़ा आरोप है सरिया, आपकी पार्टी के ओपर, कि मूद एक कर, मूद एक के विकास का काम किया जाता है, अभी मात्र दो से तीन महीने इनके बचे हैं उसके आदि लोग सबको घर में बेटना है क्योंकि कॉंग्रेस की सरकार आ रही है फोल वहूं बसे दूसरी चीज दूसरी चीज में आपको बता देता हूं इन लोगों ने अभी 200 रुपे कम करें सिलेंडर में 200 रुपे कम करें यही चीज अकर वो लोगडाउ कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों यहाँ पर में इस्ट्रीम पॉलिटिक्स में आप अपने आपको कहां पाते हैं देखिए मैं तो कह रहा हूं यह चोर-चोर मौसेरे भाई हैं 75 साल से दोनों ने यही किया और आज की स्थिती में यह हमारी आरोप है क्या गड़बंदन में और इंडिया में गड़बंदन तो इन्हें भगाने के लिए लोग सबामें हम इनको बाहर करेंगे इसलिए गड़बंदन कीया है मैं आपको बता ओं यहां की विदायक कि बहुत बड़ी पदवारी गोटालों के बीजेपी पर गोटालों के आरोप लगातार और इसको लेकर कॉंग्रेस हमलावार है बीजेपी पर बुरी तरह क्या कहना है वह यह 15 महिने की सरकार में अभी तक सबने देख लिया यह बोल रहे मामा छोड़के जा रहे मामा तो किसान का बेटा है माम कहीं नहीं जा रहे मैं चला जाओंगा तो आपको मेरी याद आएगी हमको याद आएगा आपका प्रष्टाचार हमको याद आएगा आपने जो खतम कर दिया पूरा मत्यप्रदेश पूरा लूट खाया मत्यप्रदेश आपके जो मंत्री है वो पूरा नश्ट करते जा रह है आप हमार्य कमला जी फोहर तेइस इस में भावी मुष्पंत्री बन करहें रएब बड़े बड़े जो मुद्वें जो बड़े मुद्व veins निकी बात करते ला न हों संधिबनीं किलाने के लिए उस से इंचे भशाय की सेन्ध गोर्मेंट टी कम लॉट रहा है जरी वो ले रहा है दक्षिण पश्चिम में विकास के जो भी काम हो रहे हैं वो बीजेपी कर रही है पीसी शर्मा कुछ नहीं कर पार यह देखिए मैं क्या कह रहा हूं कि यह लोग स्रिफ जूल्ट बोलने के लावें इनका कोई चारा नहीं है दूसरी चीज़ अभी इनका प्रे लेकर फिरीए के लिए सिलनयाइस कर रहे हैं उसका भूमी पूजन कर रहे हैं अच बता रहे है मुन्टोल से कर रहा है हर चीज मतलब वहां तक तो पर रहा है जहां था कमल ऑगोंच चुके एक युव members सात में आ पर आपर जूद हैं उनसे हम जानते हैं कि क्या इस्तिति है रोजगार की उनको क्या लगता है क्या लग रहा है पहले बाद तुम्हें कहना जाता हूं दोनों पार्टी आप पहले बाद सुन ले उसके बाद जो सही लगे आप लोग निरने करिए दिक्कत यह कुछ नहीं थी इनका लोग डाउन सब्सक्राइब बाद तो जब से मैं सुन रहा हूं बहुत दिनों से मैं सुनना में एक रवीस कुमार को सुनता था जो फिलकुल इमानदाराद व्यक्ति था उसको भी आप बढ़वा दिये रोजगार किसी दिक आप रोजगार है क्या ने बतौर युवा महंगाय और बेरोजगारी यह दोनों बड़े मुद्ण इस पर आप क्या क्या केना वर बेरोजगारी का जो मुद्ण है कठोर हो लेने पड़ते हैं जी दिसमें अभी भी करोना काल में आंदेस के परधान मंत्री ने हर घार हर घार में पेट भरे ऐसी योजना के पांच किलो राशन देना कार हर घर को उसमें कोई सेनी नहीं रखी इसको कहीं न कहीं स्टेब्लिस करने के लिए महंगाई कहीं न कहीं नियंतरण करने के लिए कर रहे हैं महंगाई से लोग बहुत परिशान और अभी एक यूवा थे वह इस चीज़ पर उन्होंने जोर दिया कि रोजगार को लेकर समस्या है इस पर आपका क्या क्या रोजगार को लेकर समस्या रही है तो कुछ समस्या यह भी है कि अगर रोजगार अगर परियाप्त नहीं मिल पा है तो यह अकलन का वुषय होना चाहिए विषय का मदिपर देश क्टाश कजिए अरक्षन रखन की द यह रहे हैं रोजगार के और भी रास्ते प्रोवाइट कराए जा रहे हैं जनता को आज की डेट में जो मुख्यमंत्री सीखो और कमाओ योजना का किया जा रहा है जिसके तहट तमाम स्किल्स डवलप की जा रही है यूवाओं में और उनको रोजगार के समीप और लेते जा रहे उसको मतलब महंताना भी मिल रहा है दस हजार रुपए तो विपक्ष कैसे इस चीज़ को बोल सकता है कि सरकार रोजगार के प्रती लोगों को जागरुक नहीं कर रही है या उनको प्रेरित नहीं कर रही है कि आप जब तक स्किल्ड डवलप नहीं करेंगे तब तक आप रोज योजना दी है शिहुराज सरकार ने जिसमें स्किल्ड भी सिखाई जा रही है और पैसा भी दिया जा रहा है सीखो कमाओ योजना अजा रुपे दे रहे है वो ही भेनो से ले रहे है वो भी लूटके ले रहे है आप बताओं और हमारे बाप्चे को और नहीं है इसरे नहीं सारव है सब कुछ रहता है सीखो कमाओ योजना पर इसी मुद्धे पर सुम लो देखो ऐसा है कि अटाहाँ साल हो गया आध तक इनको उद्ध्य हो दामी वाली योजना चालू करना था तो अठाहाँ साल पहले से क्यों नहीं चालू कि आज वह विचारा देसा कमाता पंदाजार कमाता पंदाज सबसे पहले पंदाज मैंने सबसे इंवेस्ट इंदोर में सबसे वाले इनवेस्ट का कारका में यहीं मात तीन मेने के अंदर चालू किया था जिससे की बड़े-बड़े उद्ध्य हम योगों बुलाए था विडियो से उद्ध्य हमी आये ते जो यहां रोजगार देना चाल थे यहीं बास्तम में आज कमानाजी होते तो आज बेरोजगारों की स म zar पंद्रमाईनी की सरकारती जिसमें से चार माहीने आचर सनिता के लिए गए 11 माहीने के अंदर हमने जो पंद्रा साल में यह विरिद्धा और विद्ध्धा पैंशन तेंसओं से चार्सो नहीं कर पाए हमने भीर चैस्थ सो करति हैं और एक हाजर करने वारे थे किसांस प् किसानों का कर्दा माफ करा, जबके विखान समा में कमल पर्टेल ने खुझ बोला, हमने जो शादियां थी, मुख्यमें तिक कन्यायोजना के तेद, विवायोजना के तेद, एक कावन हजार करा, 26,000 में दलाली करते थे यह लोग खा जाते थे कपड़े बर्तन के नाम से दलाली करते थे यह लोग हम 51,000 रुपे रिकोर्ड है हमारे पास कमल पडेल ने खुन मुदान समा में कहा कि 27,000,000 का किसान कमलनास जी के सरकार में माफ हुआ किसान कर्द कर्ज माफी कर्ज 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 यह बोल रहे हैं किसानों की कर्ज माफी हुई थी कमलनास सरकार में क्या कहना जब इन्होंने पिछला जो चुना हुआ था इन्होंने चुनाओ लड़ा था और उन्होंने जनता को वर्गला के चुनाओ लड़ा था कि आप हमें वोट दोगे, हम आपका कर्ज माफ कर देंगे, दस दिन के अंदर, है ना, मुख्य मंत्री बदल देंगे, लेकिन इनोंने 15 महीने गवर्मेंट चलाई, एक रुपया इनोंने नहीं माफ किया, दूसरा इनोंने जो लाडली बेना योजना चल रही थी, लाडली लक कोई काम ने सकतर सालों में, जब कंग्रेस की गॉर्मेंट ती, ना तो मध्यप्रदेश में रोड थी, ना बिजली था, ना पानी था, कुछ नहीं थी, ना सिक्षा थी, ना स्वास था, कुछ भी नहीं था यहाँ पर, लेकिन जैसी भारती यंता पार्टी की गौवर्मेंट आती है, यहाँ पर सारी सुविदाने जनता को मुद्दे, मुद स्वाटि शिवराज सिंग चोहान जी न चालू करवाई, और इन्हों ने ब्रद्धा पेंशन बंध करवाई, केटेएं кिसान का करता के देकि, किसानु का कर जमा कर आदी है, करी रही है, अकितम का M Machine, सिवराज सिंग चोहां को घोशणा वीर बोल रहaufen सिएकिन सजए कामना समस्कूली नात Bizmal का मना कमलनात कमना चुराज सिंगг होस्ञा Lite कि ने गोषणावीर करते हैं जिसमें चिसमें डम होता है यह कह ना बीजी कि सुनो ये लोग तो बूलेगे ये दिसंबर तक के हैं बस उसकेया बहनों की याद बहनों की याद शिवराज सिंग चोहान को तब आई जब सरकार जा रही है यह कॉंग्रेस का कहना मद्दप्रदेश यहां बेहनों का समवाला पचास साल से कमलनाज जी कि सरकार थी कॉंग्रेस की सरकार थी जब यह लोग कहां गए थे बताईए विजली तो बीजेपी के सवालों पर आपका क्या देखिए मेरा बीजेपी के फिर सवालों वही जवाब होगा सुनो तो यह क्या है इनकी कानूर कानूरिवस्टा भी अभी उच्जेन में बच्ची स साथ बलतकार होता है यह लोग कुछ नहीं कर पाते हैं बहुत गंभी रापचे सुनिए पहले जवाब लूगा जवाब लूँगा पहले सुन लिजे बहुत गंभी अभी इनका एक सरपंच एक डलीत के ओपर बातरूम करता है उसको किड्नेप करता है और इनी के विदायक रामेशवर सर्मा जाके उसको छुड़वातने हैं सुनते जाहिए अभी इनका एक महामंतरी था सीधी का उसने पैसाब करी जब लूगा जब लूगा पहले जब लूगा एक ये लोगों को कुछ नहीं पता टोटल फर्जी लोग है ये लोग इन लोगों ने दलीतों का संबान करना सीखा ही नहीं है इनके लोग पहले बातरूम पहले एक पेशाब करता है और एक मुख्यमंतरी निवास में पाउंध होता ये इनकी निती और नियत है जलित दिगवेया सिंग ने जब 2003 में मद्धि परदेश शासन चोड़ा था तब 17,000 करोड का करजा था आज 4,35,000 करोड का करजा है मद्धि परदेश पे अभी पाभी अभी 300 मिलती थी 600 करी ये लोग बाते कर रहे हैं मामा ने इतने अपने जीवन काल में 18 साल में चार बार के मुख्यमंतरी में इतने बड़े घोटाले कि देश में कोई घोटाला करनी सकता शिवरास सिंग चोवान जी जब देश में पैदान मंतरी जी आये थे उन्होंने बोला मेर बूत सबसे दलित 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 और आदिवासियों को लेके यह आरोप लग रहा है कि शिवरास सरकार में दोनों पर अत्याचार हो रहे हैं मालिक अगर किसी पर अगर अत्याचार हुआ भी है तो उसका हमने पार्टी में उस व्यक्ति को हटाया है हमने उनका टि जो किसान कभी लाड़ली लच्मी लाड़ली लौंग्रेस मुटों की कॉंग्रेस कंग्रेस मुद्धों की कमी से जूज रही है यह कहना है बीजेपी मैं भारते जंता पार्टी की तमादु नेता उसे पूछना चाहता हूं कि जिस गव माता का पूछ पकड़ कर यह सत्ता प्राप्त कर लिए उन गव माता की हालत आज क्यूँ ऐसी है जब आप देखोई गव माता की पूरी व्यापक विवस्ता है अब कुछ जो किसा गव साला हमारों राज में पहले भी थी आज भी है लेकिन जो जो 호ना गो साला है नहीं खुली आप जार होना नुक्र होनाँ कुछाध चांतर है उसको कंप्यूटर बाबा अरोप लगा रहें कि गई माता वोट नहीं देती हैं इसलिए उनका कोई पुरसाने हाल नहीं है कोई पूछने वाला नहीं है क्या कहना है में लगे हुए कंप्यूटर बाबा अपनी सेटिंग में लगे हैं कि कॉंग्रेस की कहीं गलती से गॉर्मेंट बन गई तो कहिना के लाल बत्ती मिल लाएगी मुझे अपनी दुखंदारी सेट रहे हैं क्या कि लाल बत्ती तो बंदों चुकी मैं अपने मित्र को बता दू पहली चीज और दूसरी चीज इन लोगों ने और इनके जो हमें साव और अपने प्रदान मंत्री जी हैं इनने करनाटक में भी एसी हवा चलाई थी हिंदू-मुसलिमी करा जेशियराम के नारे भी लगे करनते जाओ मैं आपको बता दूँ उसके हाथ क्या हुआ इनका हाल यह वहां से हट गए यहां की जनता इनको जवाब दे दिया एसी मत्वित की जनता इनको 23 के एंडिंग में जवाब देगी और कमलनाथ की सरकार बनेगी हमारे साथ में हमारे साथ में इस इलाके के बुजर सक्स भी मौजूद हैं उनसे पूछते हैं कि दक्षण पश्चिब में विकास हुआ या क्या सित्य विकास है मेरी तो बैक्तिका समस्या है मैं बैन विभाग से मुख्याले से 31 जनवरी 222 को रिटायर्मेंट हुआ तब से लेके आज तक मेरी पैंसन नहीं बनी मेरा बच्च प्रमाट प्रसान नहीं मिला जुब एक लांग भगता है एक दो महीने मिला इसके बाद में बंग कर दिया गया मेरी बैक्तिका समझते हैं दक्षिण पश्चिम में ज्यादातर कर्मचारी हैं तो वह पुरानी पैंशन की मांग कर रहे हैं कॉंग्रेस ने वादा किया है कि ला पुरानी पैंशन स्कीम को लागू करेंगे ये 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 उनका ये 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 उनका ये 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 कर्मचारी का तपका और पेंशन स्कीम की मांग कर रहा है कॉंग्रेस ने इसका समर्थन किया बीजेपी का क्या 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 है देखिए मैं दोनों सवाल के जवाब देता हूँ अभी गव माता का आपके सहीयोगी ने पूछा था एक मिट बात सुन लीजे बात सवाल किया है सवाल किया सुनने के सोकिन होई है इन लोगों में से समसान गाट कितने कहें आज पेले पेर काट के लकडिये चलती थी जो हमने गोसाला खोली उसके गोकन बनाके और अंतीम संतिकार किया जा रहा है किस्ते लोगosse किस्ते लोगosse आएं मुसाला से आता है वह कि एधुन गाट कहाथ है कि आइधए पेल्ट पनाट में कि भाग लेंगे यह जित्ति अरे यह गोटना चूटी करते वह औरिजनल करते हैं मुख्य मंतिरी ने मालूम है आपको 600 रुपे दे रहा थे हैं अभी 1000 कर दिये लाडली पेना के साथ हम लोगों ने फारम भरवाएं और 1000 दिलवा रहें उसके पंद्रा सो रुपे के जो फारम भराय सब फर्जी है हमारे शिवराज जी ने तो कोई फारम नहीं भरवा है 1000 रुपे मिल रहें हैं बहनों को जो जिसका आपने वादा किया था वो वादा शिवराज सिंग चोहान ने पूरा कर दिया यह कहना है बीजेपी का इन लोगों को मिल रहा हो को बिजेपी वालों को तो यह सा बोल रहा है बागी तो किसी को इसी फैसलिटी मिल नहीं रही दूसरी चीज़ कमलनाज जी की जब सरकार आएगी तो 500 रुप मिलेगा हर भेन को 1500 रुपे मिलेंगे उन्होंने तो लाडली लाडली और जोला में 450 का सि मर रही थी तब इनके कमलनाजी ओंके मुकमंत्री को या दिया सिवरा सिंग चोहान को आज मामा परेशा ने जाने वाला है तो 900 रुपे का सिलेंडर कर दिया यह इनका चाल चलित रहे यह लोगो कुछ नहीं कर सकते मैं इनका यह कहना है कि यह हुआ तो ऐसे हुआ यह हुआ तो ऐसा हुआ तो भाया इतने साल में यह हुआ पांसोता दिया इनका यह देंगे और हम दे रहें आज की तारिक में कई भीनौक करलो कर लो ककुछ रहें चाहरे पांसों कदे ने की बाते करते हैं कुछ करनी पाएंगे यह करनाटक में के सिदि इनकी देख लो करनाटक में किस निवर ने रगव हो गोई बसों में हालत खाला है पसों में चाकु छूरी जल रही है बसों के अंदर फिरी बस कि सेवा के जक्कर में बस की सेवा खराब हो चुकी है विकास कारे के विदायकात न दक्षिर पश्चिम से इस बार बीजेपी उम्मिदवार कौन होगा? कमल का फूल! इधार बोल रहा है कि कमल का फूल उम्मिदवार होगा दक्षिर पश्चिम से उम्मिदवार कौन? इसी शर्मा जी और 25-30 अजार से जीतेंगे कॉंग्रेस कह रही है कि उनके पास PC शर्मा बहुत बड़े उम्मिदवार है इधार बीजेपी के पास में कौन चैरह होगा इस बार? कमल का फूल! कमल का फूल! हमेजा कमल की फूल पर जुनाव लड़ती है और उतने लड़ती रहेगी हमारे में नहीं चलता बीजेपी ने इस बार मद्धिप्रदेश में CM फेस भी नहीं दिया है वहाँ भी यही बात आ रही है कि कमल का फूल ऐसा क्यों केडर वेस पाटी है पाटी केडर वेस है और उसी हिसाब से चलती है और सेरे जगे हम लग उसी हिसाब वहां मुख्यमंत्री का भी वा वहां वा मुख्यमंत्री का चेहरा भी है वह अ मत हैं सबस्दुख की चलती है वहां भी वहां कॉंग्रेस के पास में, कॉंग्रेस के पास में CM कंडिडेट के चौर पर कमलनाथ का चेहरा है। जबाब ले लेता हूं जबाब ले लेता हूं इनके इनके साथ कंडिडेटें यहां से मैं आपको बता दूँए सुन्ये मैंने क्या बोला साथ कंडिडेटें लोगे पहले बोलने दोस्का आप बोलना मैं नहीं बोलूँगा सुनो ओमाशंगर गुपता कीर्ती गुपता नेया बग्गा राहूल कोटारी प्रग्या सेंग रामेजा सर्मा ओ बता रहा है यह भी है मतलब आप देख सकते हैं यह लोग की हार निश्चीत हैं पीसी सर्मा जी इनकी बास सुन लिए जीते वे लगबगता है जो हारे वे हैं पीजेपी उनमें बड़े बड़े नेताओं को उतार रही है केंद्री मंत्री को उतार रही है और यह लोग जूट की पुडिया तेरे कमल नाथ तो अकेले हमारे मुख्यमंत्री है यह भगन सिंग कुल दस्ते को कॉंग्रेस का रोपे कॉंग्रेस का आरोप है कि बीजेपी इतनी डरी हुई है कि नरेंच सिंग तूमर से लेकर प्रलाद पटेल फगन सिंग कुलस से तमाम हैमिवेट को तर दिये सब जीतेंगे जिससे जीतेंगे जीतेंगे इसे निजीते हैं इनके इनकी इस्तिती इतनी खराब है कि इनको केंद्री मंत्री उतार रहा पड़ गए बाद कि रोजगार है नहीं रोजगार है नहीं रोजगार है भी तो सब घूस खो रही है अब बेस्ति फरी पर दौराote पटवारी में आ गई इतना बड़ा घोटाला हो गया और हम लोग क्या होगा कोई रोजगार की बड़ी समस्या लगती है यह पिछले 18 साल में बहुत घटी रोजगार अब हम चाहते हैं कि सरकार नहां चाहरा है मामा जी पे बहुत भरोसा कर लिया युवाओं का कहना है कि माम और भाजपा कभी भी जाती की राजनीती नहीं करती ना हिंदो मुस्लिम से किसाई कोई नहीं देखती यह कॉई राजनीती नहीं करती तो यह है भोपाल की दक्षिन पश्चिन सीट जहां से पीसी शर्मा मौजूदा वक्त में विधायक हैं कॉंग्रेस और बीजेपी तमा नेताओं को आपने सुना चुनावी चकल्लस का कारवा इसी तरह भोपाल के अलग-अलग विधानसभा सीटों पर जा रहा है और आप तक पहुंचा रहा है कि वहाँ पर कितना विकास हुआ कितना विकास नहीं हो पाया कैमरा मैं नरेंद्र पाटिल के साथ किलमान खान प्र पी बड़े बड़े नेता पनियां बाटते हैं जब बारिश होती यह आरोप लगाते हैं तो पिर अपने बोट क्यों लगाते हैं कितने करोर रुपे शिवराज सिंग चोहां जी रोज ले रहे हैं एक बात बताईए बीजेपी की सरकार में कहीं घोटाले हुए हैं जो एड भूमी पूजन क्या उसके दूसरे दिन यह भूमी पूजन करने पहुच जाते हैं किताइं मैं अगर पीजी सर्माजी करें होंगे तो बीस परसंट है अगर जनता उनको पसंद कर ले तो मैं राज्जीति करना छोड़ दूंगा पीजी सर्माजी बुलकुल विकास नहीं अगर चोड़ करता है यह बॉल रहे हैं मामा तो किसान का बेटा है मामा कहा जाएंगे छोड़ के मामा कहीं नहीं जारे जो बहार के होई जाएंगे छोड़के सिवराज जी के रहे मैं चला जाओंगा तो आपको मेरी याद आएगी हमको याद आएगा आपका प्रिष्टाचार हमको याद आएगा आपने जो खतम कर दिया पुरा मध्य प्रदेश सिर्फ दुरूपयों किया सी बूर्ड लगाने म अंदर हमने जो पेंचन जो 15 साल में यह विर्दा और विद्वा पेंचन कमल नाथ शिवराज सिंग चोहान को घोशना वीर बोल रहे हैं क्या कि जो वीर होता है जिसमें दम होता है वही घोशना करता है यह दिसंबर तक के हैं बस उसके अधकतम इन लोगी कहानी 200 पार मध् अधक मेरी पैंसन नहीं बनी मेरा बच्चा कुचिलाल में पीमार एट मीट है जबाई के लिए पैसा नहीं है और यह रहाजन जो है सुसासन मुखमंती जी का आज तक मेरी पैंसन नहीं बनी तक 20 महीने हो गया मेरी बच्चे प्लाइंड है आज तो उसको प्रमाण प्रसन नहीं मिला जो फिकलांग भटता है एक दो महीने मिला इसके बाद में बंग कर दिया रोजगार है भी तो सब घूस खो रही है अभी पटवारी स्काइम हुआ है अभी तक उसके पेपर दुवारा हुए नहीं है बनलब रोजगार कोई फाइदा अभी तक हम लों को मिल नही को ईरोज वसकार चैंग, जित रहका क्या है अभी तूस थार्क है